यदि आप भी इक्विटी मार्केट में Investment करते हो और खासकर शेयर्स में Investment करते हो, आपने स्टॉक्स का Portfolio बनाया हुआ है, तब यदि लॉन्ग टर्म के लिए आप Investment करना चाहते हो तब इन 20 कंपनीज में से कम से कम 5 से 7 कंपनीज आपके Portfolio में जरूर होनी चाहिए। तो पहले तो मैं आपको दिखाऊंगा ये कौन-कौन सी 20 कंपनीज हैं और रिसेंटली जून 2024 के अकॉर्डिंगली इन कंपनीज के अंदर कितनी म्यूचुअल फंड का जो स्कीम्स में Investment किया गया है और टोटल कितना पैसा म्यूचुअल फंड एएमसीज का लगा हुआ है। तो इससे यह भी पता लगता है कि कैसी डिमांड डीआईएस के बीच इन कंपनीज की फर्दर बनी हुई है और सारी की सारी बहुत शानदार लार्ज कैप अल्टीमेट कंपनीज हैं। यदि आपके Portfolio में से यहां इन कंपनीज में कम से कम 25% पैसा नहीं लगा हुआ है तब आपका Portfolio बहुत ज्यादा रिस्की हो सकता है और हो सकता है कि आपको लगे शॉर्ट टर्म में बहुत अच्छे रिटर्न बनाकर वो दे रहा है, लेकिन एक ब्यूटी जो होती है ना, तो वो ये कंपनियां हैं Indian stock, Indian equity market की। तो ये कंपनियां आपके Portfolio में यदि अभी नहीं है तो जब भी मौका मिले, जो भी कंपनीज आपको अच्छी लगती हैं जिस भी सेक्टर से, क्योंकि ये अक्रॉस द सेक्टर्स हैं, बैंकिंग भी आएगा आपको, यहाँ पर एफएमसीजी भी मिलेगा, आपको IT sector भी मिलेगा, तो जो भी जिस सेक्टर की कंपनी आपको पसंद आती है अपने अकॉर्डिंगली जब मौका मिले अपने Portfolio में ऐड कर सकते हो। तो शुरू करते हैं। स्टॉक का नाम आपको मिलेगा, वैल्यू इन करोड़, कितना करोड़ रुपया म्यूचुअल फंड का एज ऑन जून 2024 के लास्ट तक इन कंपनीज में लगा हुआ है और फंड काउंट, कितने फंड ने अपने Portfolio में इन कंपनीज को जगह दी हुई है। सबसे नंबर वन पर जो सबसे ज्यादा परेशान करने वाली कंपनी है अभी प्राइवेट सेक्टर का बैंक, जो कि नंबर वन बैंक है, HDFC bank. पिछले 2-3 साल से कोई खास रिटर्न बनाकर नहीं दे रहा है, लेकिन अभी भी मैं बोल रहा हूं इसका भी समय आएगा, लेकिन कब आएगा ये तो बताना बड़ा मुश्किल है। बैंकिंग सेक्टर वैसे एक ट्रबल से गुजर रहा है, डिपॉजिट का जो है प्रॉब्लम चल रही है। जब पैसा रिटेल इन्वेस्टर्स का बैंक से निकलकर और इक्विटी में जाने लगे, समझो कि सबसे बड़ी प्रॉब्लम स्टार्ट हो गई है। इसीलिए लॉन्ग टर्म कैपिटल गेन बढ़ाया गया। अब उसके पीछे और सारे ऑब्जेक्टिव्स हो सकते हैं, लेकिन हम आम आदमी यही सोचते हैं कि शायद ये भी एक कारण था और एनालिस्ट ने भी ऐसा कुछ जो है बताया है कि ये भी एक कारण जो है हो सकता है। तो HDFC bank के अंदर दो करोड़ चौसठ लाख सात सौ पच्चीस रुपया इतना पैसा लगा हुआ है म्यूचुअल फंड स्कीम्स का। 617 स्कीम ने Investment किया हुआ है, जो कि लिस्ट में शायद सबसे ज्यादा नंबर ऑफ स्कीम्स ने इसमें Investment किया हुआ है। जो रैंकिंग यहां पर दी हुई है वो वैल्यू वाइज किस कंपनी में ज्यादा Investment है इस तरीके से दी गई है। सेकंड नंबर पर भी इसका ही पीयर कंपनी है जो कि आईसीआईसीआई बैंक, एक लाख अट्ठानवे हजार सात सौ चौहत्तर करोड़ रुपया लगा हुआ है और 574 स्कीम में जगह दी हुई है। साथ ही साथ यदि आपके Portfolio में इनमें से कोई भी कंपनी है तब आप कमेंट करके बता सकते हो। लास्ट में मेरे Portfolio में बीस ट्वेंटी कंपनीज में से कौन कौन सी कंपनीज है वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो यहां पर तीसरे नंबर पर रिलायंस इंडस्ट्रीज, देश की नंबर वन कंपनी, एक लाख चौसठ हजार दो सौ छत्तीस करोड़ रुपए लगा हुआ है 532 स्टॉक्स में।
मतलब स्कीम्स में जगह जो है इसको मिली हुई है। इन्फोसिस चौथे नंबर पर आईटी सेक्टर की अच्छी कंपनी है, एक लाख बारह हजार दो सौ चौवालीस करोड़ पैसा लगा हुआ है और जी 509 स्कीम में इसको जगह मिली हुई है। एक्सिस बैंक नब्बे हजार करोड़ का पैसा लगभग लगा हुआ है एज जून लास्ट का जो 2024 का अपडेटेड है। अब जैसे शेयर का प्राइस बढ़ेगा या नीचे जाएगा तो इस जो पैसे की है वो भी वैल्यू ऊपर नीचे होती रहेगी। LARSEN & TOUBRO again it is a ultimate company. ऐसी कंपनी यदि मौका मिलने पर मिले, आपको गिरावट में मिले, तो ऐसी कंपनी को खरीद लेना चाहिए लॉन्ग टर्म के लिए, चाहे ये हो इन्फोसिस हो, रिलायंस इंडस्ट्रीज हो, आईसीआईसीआई बैंक हो। एल एन टी में नवासी हजार का लगभग पैसा लगा हुआ है, 500 स्कीम ने पैसा लगाया हुआ है। नेक्स्ट है भारती एयरटेल, लगभग नवासी हजार करोड़ जो है पैसा लगा हुआ है और जी 506 कंपनीज में यानी कि स्कीम्स में निवेशित हैं, 506 कंपनीज ने अपने Portfolio में जगह दी हुई है। स्टेट बैंक ऑफ इंडिया 85,000 का अमाउंट है, वैल्यू इन करोड़, 506 स्कीम में ये इनको भी जो है जगह मिली हुई है। एनटीपीसी का वैल्यूएशन जो कि म्यूचुअल फंड स्कीम ने खरीदा हुआ है 67,000 का लगभग है, 448 स्कीम ने जगह दी हुई है। आईटीसी चौंसठ हजार करोड़ का वैल्यूएशन है और जी 388 स्कीम ने जगह दी हुई है। टीसीएस साठ हजार करोड़ का वैल्यूएशन है और जी तीन सौ इक्यानवे, टीसीएस चार सौ तीस, चार सौ तीस स्कीम में जगह मिली हुई है। कोटक महिंद्रा बैंक अट्ठावन हजार लगभग वैल्यूएशन है और जी तीन सौ इक्यानवे स्कीम्स ने अपने Portfolio में इनको जगह दी हुई है। मारुति सुजुकी पचास हजार करोड़ का वैल्यूएशन है और जी लगभग 402 स्कीम में जगह मिली हुई है। सन फार्मा इंडस्ट्रीज सैंतालीस हजार करोड़ का जो इनका Portfolio का वैल्यू है जो कि स्कीम ने निवेश किया हुआ है अभी तक, जो नंबर ऑफ स्टॉक्स हैं at the rate of current इनका जो है शेयर प्राइस जो है। सन फार्मा 417 स्कीम में निवेशित हैं, यानी इन्वेस्टमेंट किया हुआ है इन्होंने। महिंद्रा एंड महिंद्रा चवालीस हजार का वैल्यूएशन है, तीन सौ इकसठ स्कीम जो है निवेशित हैं। बजाज फाइनेंस इकतालीस हजार तीन सौ छह स्कीम और जी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स पैंतीस हजार का वैल्यूएशन, तीन सौ चवालीस scheme. Power grid corporation पैंतीस हजार तीन सौ scheme. Second last HCL technologies जो कि पैंतीस हजार का वैल्यूएशन है और तीन सौ बयालीस स्कीम इसमें निवेशित हैं, अपने Portfolio में जगह दी हुई है। लिस्ट की अंतिम ट्वेंटी कंपनी हिंदुस्तान यूनिलीवर बत्तीस हजार का लगभग वैल्यूएशन है, जो वैल्यू बैठती है स्टॉक्स खरीदे हुए हैं, 340 स्कीम इसके अंदर निवेशित हैं। अब आपके Portfolio में कौन सी कंपनीज है, आपको यदि उचित लगे कमेंट करके बता सकते हो। मैं आपको बताता हूं मेरे Portfolio में कौन सी कंपनीज हैं। एचडीएफसी है, आईसीआईसीआई बैंक है, रिलायंस है, इन्फोसिस है, एल एन टी है और जी इसके अंदर से महिंद्रा एंड महिंद्रा है, HCL TECH है। तो one two and three four five six seven, seven to eight companies जो हैं इस लिस्ट में से मेरे Portfolio में हैं। तो एटलीस्ट आपको भी 5 कंपनियां इन लिस्ट में से 20 के लिस्ट में से जरूर अपने Portfolio में रखनी चाहिए। यदि आपको लगता है कि नहीं, आपको सस्ते प्राइस वाली कंपनी चाहिए, ये मल्टीबैगर रिटर्न नहीं बना कर देंगी, तो ये आपको तब पता लगेगा जब आप इन कंपनीज को खरीदोगे अच्छे समय पर। ऐसा नहीं है गए और तुरंत अभी खरीद लिया कि अभी मेरी वीडियो आ गई देखकर खरीद लिया, नहीं।
आपको वेट करना है, जब मार्केट गिरेगा, हो सकता है दो महीने बाद, छह महीने बाद, या फिर एक महीने बाद या एक साल बाद, जब मौका मिले, तब तक जो आपको कंपनी पसंद है और जो सही प्राइस पर मिल रही है उनको खरीदो, कोई दिक्कत नहीं है। और लॉन्ग टर्म का नजरिया है तब इन कंपनीज को आप बुरे समय में भी खरीद सकते हो। अब कोई इंडिविजुअल कंपनी में आपको नहीं बता सकता कि ये जाकर खरीद लो, लेकिन आपका काम यह है कि एक एक करके इनको फंडामेंटली एनालाइज कीजिए, क्या चीज़ें आपको समझ में आती हैं, क्या इंडस्ट्री से महंगी है, क्या ओवरबॉट जोन में है, क्या डेट ज़्यादा तो नहीं बढ़ गया है, प्रमोटर्स की होल्डिंग कितनी है, एफ I S D I के पास कुछ है नहीं है, रिजर्व्स बढ़ रहे हैं नहीं बढ़ रहे हैं, डिविडेंड देती कंपनी नहीं देती है, स्प्लिट या बोनस की क्या हिस्ट्री है। तो ये सारे कुछ पैरामीटर्स आप इजीली जो है चेक कर सकते हो। और जो कंपनी समझ में आती है, जिसका बिजनेस आपको समझ में आता है, उस कंपनी को अपने Portfolio में धीरे धीरे आप ऐड कर सकते हैं। उम्मीद है कि डेटा आपको समझ में आया होगा और कुछ ना कुछ जरूर वैल्यूएशन ऐड की होगी। यदि की है तो लाइक और शेयर आप इसको कर सकते हो। बाकी मिलते हैं कल फिर एक वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, राम राम, जय हिंद, जय भारत।